मैं Bhumi Bhagwatkar occupational therapist PMR विभाग AIIMS Bhopal आज आपको Cerebral Palsy में Occupational Therapy की क्या भूमिका है इसके बारे में बताने वाली हूँ। Occupational Therapy का मुख्य उद्देश्य है मरीजों की दैनिक गतिविधियों में सुधार कर उनको उनकी जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाना एवं उनको समाज की मुख्यधारा से जोड़ना है। Cerebral Palsy का अर्थ है मस्तिष्क या पक्षाघात। यह एक न्यूरोलॉजिकल विकार है जो मस्तिष्क के विकास के असामान्यता के कारण होता है। इसके परिणाम स्वरूप मांसपेशियों में नियंत्रण, संतुलन एवं समन्वय में समस्याएं आती है। यह विकार जन्म के समय या जन्म के बाद के पहले कुछ वर्षों में आ सकता है। यह कई प्रकार के लक्षणों के साथ आ सकता है, जैसे कि मांसपेशियों में अकड़न आना, गर्दन में ठहराव न आना या देरी से आना, समय के साथ चलने, बैठने, सुनने व बोलने एवं बौद्धिक क्षमता में कमी इत्यादि। Occupational Therapy में ऐसे मरीजों के लिए हम विभिन्न प्रकार के तकनीक का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि roots technique, neuro developmental therapy इत्यादि के माध्यम से हम उनकी जीवन की शैली को सुधार करते हैं। मांसपेशियों में अकड़न कम करने के लिए खिंचाव वाली कसरतें कराते हैं। सामान्य तौर पर जन्म के बाद बच्चों में शारीरिक एवं मानसिक विकास होता है, लेकिन Cerebral Palsy के बच्चों में शारीरिक एवं मानसिक विकास में रुकावट एवं देरी हो सकती है। Cerebral Palsy के बच्चों में वृद्धि एवं विकास के लिए, जैसे कि गर्दन में ठहराव लाने के लिए पेट के बल लिटाना, वेज पर उल्टा लिटाना, बैठने के लिए कॉर्नर सीट, सीपी चेयर का उपयोग करते हैं। खड़े रहने के लिए स्टैंडिंग फ्रेम, चलने के लिए मोबिलिटी एड्स जैसे रोलेटर्स, वॉकर्स, छड़ी एवं व्हीलचेयर का उपयोग करते हैं। Cerebral Palsy के मरीजों की व्यक्तिगत स्वच्छता, खाना खाना, कपड़े पहनना जैसे दैनिक गतिविधियों में सहायता करते हैं। इसी प्रकार से ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट मरीज के परिवार के सदस्यों को सहयोग प्रदान करते हैं, जिससे कि वह मरीज की देखभाल में बेहतर तरीके से मदद कर सके। इस प्रकार ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट Cerebral Palsy के बच्चों को समग्र विकास और उनको आत्मनिर्भर बनाने में भूमिका प्रदान करते हैं।